पेपर कह रहे हैं कि हम आपको सपने में भेज देंगे और आपको घर बैठ के ही पेपर देना होगा, वो आपको देने की जरूरत नहीं है। तो हम पहले एक बार ना आप सभी बच्चों का, जो ऑनर्स वाले बच्चे हैं, रेगुलर का तो पता नहीं होता कि हर कॉलेज का अपना अलग अलग क्राइटेरिया होता है, तो रेगुलर पे कोई वीडियो बना के फ़ायदा नहीं था ये बताने का। sol वाले जो बच्चे हैं उनका पेपर सिलेक्शन का आ चुका है और छः पेपर दे रहे हैं। अब ये नहीं पता du का कि मैं बात कर रहा हूँ जो अभी फ़िलहाल ऑनर्स वाले बच्चों के लिए एच लगा देता हूँ मैं, और ये है सेमेस्टर 3 के सब्जेक्ट्स बताए गए हैं, 5 से आपका कोई लेना देना नहीं है। तो अब देखते हैं जनरल इलेक्टिव में आपको जी में bcom honours में 3 सब्जेक्ट तो आपके कोर हैं जो कि यहाँ नहीं दिखाए, दैट इज एक आपका फाइनेंशियल मैनेजमेंट, एक आपका प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग और एक आपका बिजनेस मैथमेटिक्स। ये तो आपके कोर हैं और इस कोर सब्जेक्ट में तो कोई दो राय नहीं है कि मिलेंगे नहीं मिलेंगे। काफ़ी सारे बच्चे सोच रहे थे कि सर ये मिलेगा नहीं मिलेगा, हमारा क्या है नहीं है, बहुत सारे पॉइंट्स बच्चों के माइंड में चल रहा था, तो उन सभी बच्चों को क्लियर हो गया होगा। और बहुत बच्चे अभी पढ़ भी नहीं रहे हैं, तो अब देख लो du वाले भी ये चाहते हैं कि आप पे रिजल्ट आए ना आए, सेकेंड ईयर में जाओ या ना जाओ, पढ़ना चालू कर दो, क्योंकि हम एकदम से पेपर का डेट शीट देंगे और पेपर ले लेंगे, रिजल्ट तो हम बाद में निकाल लेंगे, चाहे एग्जाम के टाइम पे रिजल्ट निकल जाए, एडमिशन एग्जाम के टाइम पे करा ले वो, उनका ये मानना है। अब देखिए सबसे पहले जनरल इलेक्टिव में बात करें तो इतने सारे आपको ऑप्शंस गिवन है। अब इसके अंदर इतने सारे ऑप्शंस गिवन है ना, तो बच्चे इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं और इसके अंदर ज्यादातर होता है कि जो तूने लिया मेरा भी वही भरते। अब इसमें अब हर इंसान का अपना अलग अलग इंटरेस्ट है, एक तो थोड़ा इंटरेस्ट भी और थोड़ा स्टडी मटेरियल भी है, तो ये गलती ना करें कि जो तूने भरा है वो भी मैं ही भर लेता हूं। तो सबसे पहले देखो आपका यहाँ पे लिखा हुआ है डीएससी में इंग्लिश दे रखा है एक आपको, एक economics principle of micro economics, एक दे रखा है made in media in history, science national in India, organisation behaviour, इसके बाद emerging banking financial service, wealth management. अब इसमें देखा जाए तो ये वेल्थ मैनेजमेंट अच्छा सब्जेक्ट है, emerging banking and financial service अच्छा है, बहुत सारे सब्जेक्ट आपको इसमें अच्छे अच्छे हैं। अब मुझे ये नहीं पता कि du वाले ऐसा क्यों कर रहे हैं कि सब्जेक्ट जब इतने सारे लिस्ट दे रखे हैं, 237 सब्जेक्ट है मेरे ख्याल टोटल, उसमें से बोला जाता है आप चूज करना है, आपके लिए फ्रीडम है, आपके लिए एनईपी है, न्यू एजुकेशन पॉलिसी है, लेकिन सब्जेक्ट के सिलेक्शन के नाम पे वो अपनी मर्जी से ही हमारे ऊपर थोपा जाता है। इससे बेहतर मेरे हिसाब से तो था कि आपके पास ना वो 4 सब्जेक्ट दे देते हैं और तुम्हें कुछ नहीं लेना है, यही पढ़ना है, बात खत्म। और अगर ऐसा होता ना तो आपके सब कुछ अवेलेबल होता मार्केट में, मार्केट में बुक मिलता, 10 ईयर मिलता, क्लासेस मिलती, सब कुछ मिल जाती। अभी बहुत मुश्किल है। तो इसके अंदर मैं समझता हूं आपको, अगर आपने इकोनॉमिक्स पढ़ रखा है तो प्रिंसिपल ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स आपके लिए जो ज्यादा समझदारी वाला काम होगा, जिसके रिलेटेड आपको हर एक चीज मार्केट में स्टडी मटेरियल अवेलेबल हो जाएगा। अब जो बच्चा कहता है सर इकोनॉमिक्स मेरा अच्छा नहीं है, तो वो बाकी आप देख लें वेल्थ मैनेजमेंट और इमर्जिंग बैंकिंग सुनने में, या बोलता है मेरा इंटरेस्ट बैंकिंग में है, मैं चाहता हूं अपना फ्यूचर किसमें बनाऊं, बैंकिंग में, तो बैंकिंग देखा दौड़ के ले लिया, भाई कुछ नहीं मिलेगा मार्केट में आपको, बुक्स भी नहीं अवेलेबल है। इसके अंदर से फिर आप एक इंग्लिश ले सकते हो जो मिल जाएगा आपको। मैथमेटिक्स मेरे समझ से लेने का कोई अगर लेना चाहते हो डिफरेंशियल तो इक्वेशन तो आप ले सकते हो, नहीं तो इसके अंदर सबसे बेस्ट ऑप्शन जो मैंने बताया ये लेना चाहिए। इसका आपको वीडियो क्लासेस भी मिल जाती है, इसका आपको बुक्स भी मिल जाएंगी, इसके आपके टेन ईयर भी मिल जाएंगी। अब सैक के अंदर यहां पे आपको चार ऑप्शन दे दिया गया, communication in professional life, personality development and communication, रंगमंच और बिजनेस कम्युनिकेशन, ये सब्जेक्ट्स आपको मिल गए हैं। अब जिन बच्चों ने, क्योंकि जो कॉमर्स में ऑनर्स में बच्चे हैं तो बहुत सारे ऐसे भी बच्चे होंगे जिन्होंने विदाउट विद मैथ्स किया होगा तो उनके पास हिंदी नहीं होगा। अब सब्जेक्ट आप एक चीज ध्यान रखना, du वाले की स्ट्रेटेजी, अगर आपने अभी रंगमंच पढ़ लिया है तो आगे नहीं देंगे पढ़ने को, सेमेस्टर जब आप चार में जाओगे तो वहां ये ऑप्शन नहीं देंगे वो, या सॉरी पांच में ऐसे चलते हैं, एक तीन पांच के लेके चलेंगे वो, तो पांच में अगर अभी आप नहीं पढ़ोगे रंगमंच तो वहां पे आपको ऑप्शन होगा। तो मेरे समझ से यहां पे आप टफ सब्जेक्ट को चूज कर सकते हो, जैसे कि बिजनेस कम्युनिकेशन ये ले लो, कॉमर्स का बिजनेस कम्युनिकेशन, ताकि आपको सेमेस्टर पांच बहुत टफ होने वाला है तो सेमेस्टर पांच में आपको रंगमंच चूज करके कुछ सब्जेक्ट आसान कर लो। एक स्ट्रेटेजी होना चाहिए हर चीज का आपका। हम क्या देखेंगे, हम ये देखेंगे कि भैया हमारे लिए ना सेमेस्टर फाइव ना एक तरीके से मान लो लोहे के चने चबाने के बराबर है। सेमेस्टर फाइव उसके अंदर कितने सब्जेक्ट्स हैं, उसके अंदर आपके पास इनकम टैक्स है, प्रैक्टिकल सब्जेक्ट, उसके अंदर बिजनेस इकोनॉमिक्स है, उसके अंदर आपका मैनेजमेंट अकाउंट है, उसके अंदर आपका एफएम है, चार सब्जेक्ट तो यही हो गए जो आपको मार देंगे। और अभी आपने आसान आसान चूज कर लिया और बाद में आपने सोचा कि यार चल ये वाला तो आ, मुश्किल वाला बाद में देख लेंगे, तो ये और टफ हो जाएगा सेमेस्टर पांच। तो मेरा ये मानना है कि आप इसके अंदर बिजनेस कम्युनिकेशन ये भी आसान है, इसका भी हर चीज मार्केट में अवेलेबल है और एक आपको रंगमंच का भी चीजें अवेलेबल हो जाएगी। बाकी personality development, communication, communication professional life, ये सिर्फ सुनने में अच्छा लगता है, स्टडी मटेरियल चीजें नहीं मिल पाएगी। तो आपको जिसका जिसके पास हिंदी था वो रंगमंच चूज कर ले और जिसको पास हिंदी नहीं था वो बिजनेस कम्युनिकेशन चूज कर सकते हैं। ये सब्जेक्ट हो गया। तीसरा paper number seven, paper number seven में देखो फिर से ये पॉलिटिकल साइंस। अब मुझे ये समझ में नहीं आता जब हम कॉमर्स के हैं तो क्यों हमें पॉलिटिकल साइंस क्यों पढ़ाया जा रहा है। अगर पॉलिटिकल साइंस कंप्यूटर के बहुत सारे चैप्टर दे देते हैं, अब बच्चों को इतने सारे सब्जेक्ट पढ़ा के मतलब नहीं बनता। मार्केट के अंदर भेड़ चाल का डिमांड ही नहीं है, du को ये समझ में नहीं आया अभी तक। मार्केट में डिमांड है प्रोफेशनल और स्पेशलिस्ट की डिमांड है मार्केट के अंदर। अब आपको सारी चीजें पढ़ा दिया, किसी चीज में प्रोफेशनल स्पेशलिस्ट तो बने नहीं, नहीं आप, तो ना इधर के रहे ना उधर के रहे, ये कहानी आ जाएगा। इसके बाद आपको क्या देख रखा है, साइकोलॉजिकल देख दे रखा है। इसके बाद दे रखा है योगा, फिलोसफी एंड प्रैक्टिस। ये तीन सब्जेक्ट क्यों, मेरे तो दूर दूर तक इसका कॉमर्स से कोई रिश्ता है ही नहीं। और मैं बोलता हूँ 99.99% बच्चे होंगे जिनको इससे लेना देना भी नहीं है कुछ। कोई ऐसा बच्चा नहीं होगा जो बोलेगा कि नहीं भाई मैं तो योगा में अपनी करियर बना लूंगा। कोई ऐसा बच्चा नहीं होगा जो बोल रहा होगा कि भैया मैं तो आपका फिजी साइकोलॉजिकल में अपना करियर बनाने जा रहा हूँ। नहीं बनाना भाई करियर, इसमें करियर चलो बना भी लिया, कौन देगा आपको पैसे इस चीजों के, आपकी कमाई नहीं होगी इन सब चीजों से। तो यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन दिए गए हैं, प्रोग्राम में भी हालांकि तीन है। तो आपको इसके अंदर सबसे पहले क्या करना है, sol की वेबसाइट पे जाना है। मैं sol की वेबसाइट पे ही हूं, अगर मैं यहाँ पे आ जाऊं फिर से, हाँ हाँ, तो जिसकी बुक अवेलेबल है, जिसकी बुक अवेलेबल है, मैं तो चीजें बता सकता हूं कि ऐसे करोगे तो आपको दिक्कत नहीं होगी। यहाँ आपका स्टूडेंट एनईपी प्रोग्राम है, यहाँ पे आप जाएंगे एनईपी प्रोग्राम के बाद प्रोस्पेक्टस, रिसोर्सेज और रिसोर्सेज, रिसोर्सेज किसमें आएगा हमारे स्टडी, यूजी स्टडी मटेरियल। अब यहाँ पे आप आ जाओगे bcom honour semester आप थ्री में आ जाओगे, ठीक है ना, क्योंकि पिछले साल हो चुका है तो आप फायदे में रहोगे। तो सेमेस्टर थ्री ये रहा, BA programme BCom honour semester three ये रहा, ठीक है। अब यहां पे आपको चेक करना है कि भैया किस किस चीज की तुम बुक दे रहे हो। अगर वो उस उससे रिलेटेड सब्जेक्ट्स हैं तो बहुत अच्छी बात है। जैसे कि और एक du की साइड मैं बताऊंगा, इससे घटिया साइड मैंने कहीं नहीं देखी। चार बार आप इस साइड पे जाओगे ना बुक डाउनलोड करने, फिर बोल देगा अब सर्वर क्रैश हो गया, चार सौ चार का एरर आ जाएगा। तो इसके अंदर देखो ये सब्जेक्ट है, ये सब्जेक्ट है, आपको था कौन सा बिजनेस में, कोर सब्जेक्ट तो आपको हर जगह मिलेंगे। देखो कोर सब्जेक्ट हर जगह मिलेगा, कॉमर्स, फाइनेंस, एवरीवन। अब ये सब्जेक्ट दिया नहीं लेकिन दे रखा है, बताओ। एक रंगमंच भी आपको मिल गया तो ये ले सकते हो। एक पर्सनैलिटी डेवलपमेंट एंड कम्युनिकेशन आपको मिल रहा है तो आप ले सकते हो। मतलब मैं तो ये वे बता रहा हूं आपको, आपको पहले इस वाली वेबसाइट पे आ जाना है और वेबसाइट पे आने के बाद आपको चाहे बच्चा रेगुलर का हो चाहे sol का, रेगुलर वाले तो कोई बुक देते नहीं खैर, तो वो यहां से पहले एक बार चेक कर ले, हाँ कुछ स्टडी मटेरियल है तो वो सब्जेक्ट टिक कर लो आप। और एक बार इंडेक्स जरूर देख लो, ऐसा नहीं कि बहुत जल्दी टिक करना है, एक बार इंडेक्स देख लो, सोच लो, समझ लो और उसके बाद करो। तो ये कुछ एक सब्जेक्ट्स जो कि आपको सिलेक्शन के लिए था। तो जैसे अगर आपके पास जैसे क्या कहा जा रहा है कि सर पर्सनैलिटी डेवलपमेंट कहाँ गया,
उसमें था।
साइक में था ना, हाँ ठीक है। तो आपके पेपर की अगर मैं बात करूं तो पेपर नंबर चार, पेपर नंबर यहां पे दे रखा है छह और पेपर नंबर दे रखा है सात। पांचवा पेपर कह रहे हैं कि हम आपको सपने में भेज देंगे और आपको घर बैठ के ही पेपर देना होगा, वो आपको देने की जरूरत नहीं है। अब समझ में नहीं आया du वालों ने जब बोला है कि सात पेपर है तो सातवें पेपर में ऑप्शन क्यों नहीं दिया, देना चाहिए था। तो ये तो एक ये है कि वो खुद ये प्रूफ कर रहे हैं कि हमारी प्लानिंग अच्छी नहीं है, खुद ही बता रहे हैं। सात पेपर दे देते भाई, बच्चा सेलेक्ट कर लेगा। आप एग्जाम से दस दिन पहले अगर वो बताएंगे कि नहीं तुम्हारे पास एक सब्जेक्ट इंग्लिश भी आ गया तो अब क्या करेगा वो, कुछ तो कर नहीं सकता। और वैसे ही पेपर के क्राइटेरिया टफ कर रहे हैं वो। तो सब्जेक्ट सिलेक्शन के ऊपर था, तो पहला पेपर आप सेलेक्ट करिएगा प्रिंसिपल ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स, रंगमंच कर लीजिए या फिर बिजनेस कम्युनिकेशन का भी मिल जाएगा। और यहाँ पे जो बुक वहां से मिल रहा है, कौन सा बुक था हमारा,
साइकोलॉजी और पॉलिटिकल।
पॉलिटिकल साइंस है, अगर इंटरेस्ट है तो ले लीजिए, नहीं तो साइकोलॉजिकल जो है साइकोलॉजी है हमारा, ये आप लेके अपने इस एग्जाम के फॉर्म को फिल करें। कभी भी ये मत सोचिएगा मेरे दोस्त ने ये लिया है तो वो ले लें, उसने ये लिया है तो वो ले लें। तो ये था हमारा पूरा।